नमस्कार and welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently Bharat ने वो करके दिखाया है जो आज तक किसी भी कंट्री ने नहीं किया, और ना सिर्फ हमने ये किया है, इसको रिकॉर्ड करके इसकी वीडियो भी अपलोड करी है सारी दुनिया के सामने। नाउ यहां पर आप देख पाएंगे drdo की ट्वीट है, India becomes the first country ever. जी हाँ, मैं अगेन यहाँ पे रिपीट कर दूं, ना यूएस ना चाइना ना रशिया, किसी ने भी ये प्रॉपरली डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाया नहीं है। पेपर पे सब लोग लिख देंगे कि हाँ जी हम कर सकते हैं, ये हमारा कैपेबल है, मगर हमने ये बात करके दिखाई है। हमने खुद मेड इन india टेक्नोलॉजी से बने हुए akash missile डिफेंस सिस्टम से एक साथ चार टारगेट्स को शूट डाउन किया है और इसकी वीडियो भी करी है अपलोड। नाउ जो इसकी वीडियो है डायरेक्टली ये देखते हैं। नाउ इस वीडियो में यहाँ पे आप देख पाएंगे ये चार टारगेट्स हैं, ये जा रहे हैं भारत की धरती की तरफ। अब मुझे पता है आप में से कुछ लोग कहेंगे वेट, क्या पूरी वीडियो में यही होगा, ये लाइनें आपस में टकराएंगी? I mean okay, I mean ये समझ में आ रहा है कि ये जी दुश्मन का मान के चल रही है कि अटैक है भारत की तरफ हो रहा है और ये आकाश के जो ये मिसाइल हैं ये आसमान में इसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। क्या यही डेमोन्स्ट्रेशन है? क्या यही दिखाया है हमने? वेल नहीं नहीं, ये थोड़ा स्टार्टिंग में है। जो एक्चुअल ये फुटेज है ये मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देख पाएंगे। ये बेसिकली इधर आप नोट करेंगे, ये akash missile डिफेंस सिस्टम है, ये भारत की धरती से लॉन्च किया गया और भारत की तरफ जो टारगेट्स आ रहे थे, जिनको आप अभी देखेंगे, भारत की तरफ जो ये टारगेट्स आ रहे हैं, इन्हें इस तरीके से आकाश एयर डिफेंस सिस्टम के मिसाइल्स ने आसमान में ही डिस्ट्रॉय कर दिया है। इस तरीके से एक साथ चार चार टारगेट्स को डिस्ट्रॉय किया गया है at a very small proximity, सिर्फ 25 किलोमीटर की रेंज पर। यह करके दिखाना बहुत बड़ी बात होती है। नहीं तो वैसे देखिए कई कंट्रीज हैं इन्होंने ज़्यादा लॉन्गर रेंज पे ये कर रखा है, बट उसमें काफ़ी बार चूक भी हो जाती है। आप डायरेक्टली चार टारगेट्स को जब एंगेज करते हैं ना, तो एक हमेशा एक पॉसिबिलिटी रहती है कि एक टारगेट चुपचाप आपको हिट कर दे। बट इस पर्टिकुलर केस में एक क्लोज रेंज में ना india ने कंप्लीट फेथ दिखाया है india के akash missile डिफेंस सिस्टम पे। और ये जो वीडियो है ना, मुझे पता नहीं इसके कितने व्यूज़ आएंगे, कितनी ये वायरल होगी, बट दुनिया भर में जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं इस वीडियो को देखेंगे। दुनिया भर में जो गवर्नमेंट एजेंसी के लोग हैं जो वेपन्स परचेज करना चाहते हैं, जो india के मिसाइल डिफेंस सिस्टम में इंटरेस्टेड थे, वो भी इस वीडियो को देखेंगे। और मुझे बहुत अच्छा लगा देख कर के india ने प्रॉपर थ्री डी यहाँ पे एनिमेशन का यूज़ करके साथ में जो एक्चुअल फुटेज है इसे भी ऐड किया है और प्रॉपर जो रेडार का डेटा है ये शेयर किया और बताया कि किस तरीके से हमारा akash missile डिफेंस सिस्टम काम करता है। और दुनिया को ये बात प्रॉपरली डेमोन्स्ट्रेट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चाहे आपको ये बात अच्छी लगे या ना लगे, आज के समय डेमोन्स्ट्रेट करना, दिखाना, विजुअली लोगों के सामने चीज़ें प्रेजेंट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुका है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे इस डेमोन्स्ट्रेशन के बाद द हिंदू के आर्टिकल में भी लिखा है, India has become the first country to demonstrate the capability of engaging four targets. और ये जो टेस्ट है हमने किया कहाँ पर है, ये किया है सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन में। ये जो कहाँ पर है मैप में आपको दिखा देता हूँ। बाय the way ये टेस्ट आज नहीं हुआ, ये 12 दिसंबर को ये टेस्ट हुआ था। सेलेक्टेड क्लिप्स और डेटा ही हमने सामने रखा है पब्लिक के सामने, ताकि कल को दुश्मन को ज़्यादा इंफॉर्मेशन ना मिल जाए कि आकाश एयर डिफेंस सिस्टम कैसे काम करता है। तो काफ़ी दिन इन्होंने एनालाइज किया होगा कि क्या हम पब्लिक के सामने रख सकते हैं, क्या नहीं रख सकते, और इन दी एंड ये फुटेज हमारे सामने आई है। एक बार सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन को देखते हैं मैप पर। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे आंध्र प्रदेश स्टेट में आपको मिलेगा सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये जो पार्ट है इंडियन ओशन का, यहाँ से हमने वो टारगेट्स को लॉन्च किया टुवर्ड्स इंडिया, और akash missile डिफेंस सिस्टम ने प्रॉपरली इंडिया को बचा लिया इस टेस्ट में। कल को ये दुश्मन के मिसाइल भी हो सकते हैं, उस केस में भी akash missile डिफेंस सिस्टम इसी तरीके से रिस्पॉन्ड करेगा। और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं वाह, तो ये बेसिकली एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम का एक प्रॉपर प्रशिक्षण था। तो क्या हम कह सकते हैं कल को हमें एस फोर हंड्रेड की ज़रूरत नहीं है और मिसाइल डिफेंस सिस्टम की आवश्यकता नहीं है, आकाश से हम सब कुछ देख लेंगे? ए, नहीं नहीं, आई मीन लुक, आकाश का अपना खुद का यूज़ है। आकाश को आज के समय मैन्युफैक्चर कर रहा है भारत डायनामिक्स लिमिटेड। drdo का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा है आकाश को डेवलप करने में। और आकाश देखिए एक short range surface to air missile system है। इसकी रेंज आप कह सकते हैं साढ़े चार किलोमीटर से लेकर पच्चीस किलोमीटर है। विकीपीडिया पे लिखा है तीस किलोमीटर, मगर आपके सामने ही है भारत डायनामिक्स लिमिटेड पर जो इसकी ऑपरेशनल रेंज है ये 25 किलोमीटर मैक्स बताई गई है। और आप अगर drdo का जो टेस्ट देखोगे वहां पर भी 25 किलोमीटर का ही मेंशन किया गया है। तो 25 किलोमीटर अपने आप पे कम नहीं है, बट आप इसको अगर कंपेयर करोगे एस फोर हंड्रेड से, जिनके मिसाइल्स की रेंज 400 किलोमीटर तक जा सकती है, तो दोनों को हम you know properly compare नहीं कर पाएंगे। But Akash air defence system ज़्यादा वर्सेटाइल है, इसे ईजिली आप डिप्लॉय कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह आती है, इट इज़ इंडियन. इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम को लेकर हमें किसी पर डिपेंड करने की आवश्यकता नहीं है, हम इसको जितना मैन्युफैक्चर करना चाहें कर सकते हैं युद्ध की घड़ी में। और कल को अगर हम ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम बेचना चाहें तो बेच भी सकते हैं। एक्चुअली फिलीपींस के बारे में आपने सुना होगा, फिलीपींस यहाँ पे आप देख पाएंगे ये आसियान देश है, चाइना के साथ इनके बहुत सारे डिस्प्यूट हैं। रिसेंटली फिलीपींस ने भारत से परचेज किया था ब्रह्मोस मिसाइल को एक बड़ी डील के अंडर 375 मिलियन डॉलर्स की ये डील थी। तो रिसेंटली फिलीपींस ने भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया है आकाश एयर डिफेंस सिस्टम की तरफ, और हो सकता है, मेरा मानना है कि जिस तरीके से बातचीत चल रही है, Philippines Akash air defence system को परचेज कर सकता है। उसके अलावा इजिप्ट, जी हाँ, इजिप्ट एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है जो काफ़ी इंटरेस्टेड है akash missile डिफेंस सिस्टम को लेकर। और वैसे मैं आपको बताऊं ना तो इस टाइप की जो ये वीडियोस हैं जो drdo ने पुट फॉरवर्ड करी है, ये काफ़ी बार इंफॉर्मेशन वॉरफेयर का भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। पाकिस्तान देखिए india के सामने ना ना सिर्फ कश्मीर वाला चैलेंज रखता है, उसके अलावा आप कह लीजिए इनका मीडिया, इनकी स्टेट मशीनरी, इनका एक ही ऑब्जेक्टिव रहता है कि india को नुकसान कैसे पहुंचाना है, india की इमेज खराब करके, india के वेपन्स के बारे में खराब बातें लिखकर, लोगों को डीमोटिवेट करके। आई I mean mean, ये आप कह लीजिए अनफॉर्चुनेट बात है कि हमें एक ऐसे चैलेंज से डील करना पड़ता है जहां पे पूरा कंट्री है, it is completely dedicated towards harming India. For example यहाँ पे आप देख पाएंगे ये पाकिस्तान मीडिया के ऐसे बहुत सारे आपको आर्टिकल लिख जाएंगे। इधर लिखा है कि india के जो akash missile प्रोग्राम है इसने डिसअपॉइंट किया है और you know ये कंसर्न हो गई है india के लिए। तो बिल्कुल देखिए, जो लोग नहीं चाहते कि india के डिफेंस एक्सपोर्ट्स बढ़े, जब ब्रह्मोस मिसाइल डील हुई थी पाकिस्तान के लिए बड़ा सेटबैक, उनको फाइनली दिखा कि India Pakistan almost same time पर ही एज रिपब्लिक्स इमर्ज हुए थे, मगर india कितना आगे जा चुका है, पाकिस्तान बहुत पीछे रह चुका है। तो उसके बाद इनकी तरफ से बहुत सारे ऐसे आर्टिकल आए हैं जहां पर तेजस के बारे में, उसके अलावा akash missile डिफेंस सिस्टम के बारे में ये बहुत ज़्यादा डीमोटिवेटिंग बातें लिखते हैं। बट टाइम टू टाइम आप देखोगे भारत सरकार पूरी कोशिश करती है कि दुनिया को, अपने लोगों को ये बताया जाए कि make in India defence is a success. Recently आपने देखा होगा पीएम मोदी ने तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट को फ्लाई किया था और उसकी जो वीडियो है ये भी दुनिया के सामने रखी थी। वो वीडियो सिर्फ डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए नहीं है, it is for an international message कि india का Tejas fighter jet it is performing well. हमारे प्राइम मिनिस्टर, हमारे सिटिंग प्राइम मिनिस्टर उसको फ्लाई करते हैं। और अब जो ये drdo वाली वीडियो सामने आ गई है ना, और india पहला कंट्री बना है जो ये प्रॉपरली डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है openly. I think it is only a matter of time. 2024 में मैं क्लियरली देख पा रहा हूं आकाश एयर डिफेंस सिस्टम की एक बड़ी डील होगी। Just remember that, I am sure 2024 में आपको इससे रिलेटेड एक बड़ी खबर सुनने को मिलेगी। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा। By the way, Akash air defence system से रिलेटेड कुछ और डेवलपमेंट आती है तो उस पर अपडेटेड वीडियो बाद में आपके लिए ले आऊंगा। मगर फाइनली यहाँ पे आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में इनमें से किस कंट्री ने यह डिसाइड किया कि ये लोग रिन्यू नहीं करेंगे india के साथ एग्रीमेंट, जिससे india को एक परमिशन मिलती थी to conduct hydrographic survey in this country's water. तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, श्रीलंका, ईरान, मालदीव्स या फिर जापान। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर मैं आपको नहीं दूंगा, सही आंसर आप लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। जो लोग सही आंसर करेंगे कोशिश करूंगा कि उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूं ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और unacademy के प्लेटफॉर्म पर मेरी कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस भी हैं, आप देखना चाहें देख सकते हैं। यहाँ पे PD10 code use करके जो क्लासेस हैं ये आप देख सकते हैं। कई टॉपिक्स होते हैं जिन पर मैं चैनल पे वीडियो नहीं बना पाता, तो वो यहाँ पे आपको मिल जाया करेगा। So enjoy these classes. Thank you, thanks for listening and as always may the gods watch over.